नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का उत्तराखंड पोस्ट पर। कोरोना की दूसरी लहर से तकरीबन दो महीने तक बुरी तरह जूझने के बाद अब भारत में प्रतिबंधों में ढील की शुरुआत की जा चुकी है। कुछ राज्यों में प्रतिबंध हटाए जा रहे हैं तो कुछ जगह पर अब भी प्रतिबंध जारी हैं। इस बीच विश्व स्वास्थ्य संगठन चीफ टेड्रॉस अधानोम गेब्रयासस ने कोरोना प्रतिबंध जल्द हटाने को लेकर चेतावनी दी है। उन्होंने कहा है, डेल्टा वेरिएंट सहित अन्य चिंताजनक वेरिएंट्स के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए कोरोना प्रतिबंध जल्दी हटाना खतरनाक साबित हो सकता है। उन्होंने कहा-जिन लोगों ने वैक्सीन अभी तक नहीं लगवाई है उनके लिए कोरोना प्रतिबंधों में ढील खतरनाक साबित हो सकती है। आपको बता दें कि कोविड का यह स्ट्रेन सबसे पहले भारत में पाया गया था। वहीं इस वेरिएंट के दो अन्य स्ट्रेन्स के संबंध में WHO ने कहा कि फिलहाल चिंता की कोई बात नहीं है। वायरस का B dot one dot six one seven variant को ट्रिपल म्यूटेंट वेरिएंट बताया गया है क्योंकि यह तीन लीनिएज में बंटा हुआ है। संयुक्त राष्ट्र की स्वास्थ्य एजेंसी ने पिछले महीने पूरे स्ट्रेन को वीओसी यानी वेरिएंट ऑफ कंसर्न घोषित किया था। आपको बता दें, कोरोना वायरस के भारत में पहली बार पाए गए स्वरूप B dot one dot six one seven dot one और B dot one dot six one seven dot two को अब से क्रमशः कप्पा तथा डेल्टा के नाम से जाना जाएगा। दरअसल विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोरोना वायरस के विभिन्न स्वरूपों की नामावली की नई व्यवस्था की घोषणा की है, जिसके तहत वायरस के विभिन्न स्वरूपों की पहचान ग्रीक भाषा के अक्षरों के जरिए होगी। यह फैसला वायरस को लेकर सार्वजनिक विमर्श का सरलीकरण करने तथा नामों पर लगे कलंक को धोने की खातिर लिया गया है। वीडियो को लाइक करें और ज़रूर शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिएगा।